जय हिंद दोस्तों, welcome to VIP civil Guru. Content ही है हमारी पहचान। तो गाइज आज आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ ssc je के लिए 2023 के लिए जो पावरफुल स्ट्रेटेजी हमारी होने वाली है उसको लेकर के मैं आ गया हूँ। Full proof full practical strategy आप लोग के लिए होने वाली है। तो अगर आप भी एक ssc je के एस्पिरेंट और civil engineering के स्टूडेंट हो तो ये वीडियो आप लोग के लिए होने वाली है। तो गाइज देखो, आप लोगों को क्या करना है, 60 दिन के लिए आप गायब हो जाओ। अगर यार आप अपने सपनों के लिए आप 60 दिन के लिए गायब नहीं हो सकते, आप अपने आप को कड़ी मेहनत में 60 दिन के लिए नहीं झोंक सकते, तो आपके किस काम के वो सपने जो आपने देखे थे। राकेश चौहान जी ने एक बहुत अच्छी बात कही है, मैं आप लोग को बता दूं, वक्त तुम्हारा है, सपने भी तुम्हारे हैं, पूरे भी तुमको करने हैं। माना डगर थोड़ी मुश्किल है मगर नामुमकिन नहीं, करना यही है, समय यही है, चाहे तो सोना बना दो या सोने में बिता दो। गाइस सपने आपके हैं। राकेश चौहान जी ने बहुत अच्छी बात कही है कि आप लोगों के पास अभी लिमिटेड टाइम बचा हुआ है, 60 दिन बचे हुए हैं। अगर आप 60 दिन के लिए गायब नहीं हो सकते, अपने आप को मेहनत में नहीं झोंक सकते, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये समय जो है वो सोने में बिताना है या फिर आपको सोने में बदलना है। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है। बहुत ही पावरफुल स्ट्रेटेजी लेकर आया हूँ, टोटली प्रैक्टिकल स्ट्रेटेजी आप लोग के लिए होने वाली है और एग्जाम को निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। उससे पहले मैं कुछ चीज़ आप लोगों से ही पूछना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो देखिए यहाँ पे साफ साफ आप लोगों को मेंशन है। देखिए यहाँ पे आप लोग देखिए ssc je 2023 के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जैसे कि आप लोग को मालूम भी है कि टोटल पोस्ट जो है वो हमारे पास 1324 पोस्ट हैं जो इस बार आई हैं ssc je के थ्रू, जिसमें सिविल वालों के लिए देखो कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। टोटल वन यानी कि 1071 पोस्ट सिर्फ और सिर्फ सिविल वालों के लिए हैं, जो कि डिप्लोमा और डिग्री वालों के लिए होने वाली हैं। तो आज आप लोग के लिए 60 डेज की स्ट्रेटेजी है कि अगले 60 दिन आप लोगों को क्या करना है, किस तरीके से आप लोग जो है वो एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, कौन सी वो चीज़ें हैं जो आप लोग को एग्जाम को क्रैक करने में हेल्प करेंगी। उससे पहले कुछ चीज़ें मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग इन चीज़ों को देखो तो क्वेश्चन मेरे आप लोगों से हैं, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, क्या सर 60 दिन में ssc je pre qualify हो सकता है? ये क्वेश्चन मेरा आप लोगों से है, क्या सर 60 दिन में ssc je pre qualify हो सकता है? क्या सर 60 दिन में ssc je का जो syllabus है वो कंप्लीट हो सकता है? अगर सिर्फ सर ऐसा होता कि 60 दिन में अगर syllabus कंप्लीट हो जाता, 60 दिन में अगर आप लोग प्री क्वालिफाई कर लेते तो उनका क्या होता जो पिछले एक साल दो साल से मेहनत कर रहे हैं, सर वो तो लगे पड़े हैं, उनका तो नहीं हुआ, तो फिर आप ऐसा क्या देने वाले हो कि 60 दिन में क्वालिफाई हो जाएगा? देखो अगर आपके अंदर वो जुनून है और आपको भी अपने समय को सोने में बदलना है और आपके अंदर वो पोटेंशियल है, आपका वो सपना है और अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो तो जो चीज़ मैं आप लोग को बताने वाला हूँ ना, ये 60 दिन में आपका प्री तो क्वालिफाई करा देगी। टोटली प्रैक्टिकल चीज़ होने वाली है। आपको प्री एग्जाम अगर निकाल के दे दे तो बोलना कि हाँ सर आपने बोला था और प्री एग्जाम आप हमारा जो है वो क्वालिफाई हो गया।
तो चलिए एक बार हम लोग बात करते हैं कि ऐसे वो कौन से सोर्सेज हैं सर जो हमको एग्जाम निकालने में हेल्प करेंगे। उन सोर्सेज के बारे में हम लोग बात करेंगे कि वो कौन से हमारे पास सोर्सेज हो जाएंगे जो आपको एग्जाम निकाल के दे देंगे। उससे पहले एक बार थोड़ा सा हम लोग दो तरीके के स्टूडेंट्स की बात करेंगे। एक वो स्टूडेंट जो हमको पिछले 90 दिनों से फॉलो कर रहे हैं। आपको मालूम है मैंने वीआईपी लाइब्रेरी चलाई हुई थी SSC JE के लिए, जिसमें मैं आप लोगों को डेली टास्क दे रहा था और इस डेली टास्क की वजह से जितना भी हमारा नॉन टेक वाला पोर्शन है वो हमने अपना कंप्लीट कर लिया, ठीक है। रीजनिंग जो है वो हमने अपनी कंप्लीट कर ली है। इसके साथ ही अगर हम लोग बात करें टेक्निकल में, तो टेक्निकल में टोटल हमारे 11 सब्जेक्ट हैं सिलेबस में, जिसमें हमने 10 सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए हैं और स्टील जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारा बचा हुआ है। अभी हमने क्या है टेस्ट देने शुरू कर दिए हैं, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा। तो अगर ये स्टूडेंट है तो ये तो अपनी इसी स्ट्रेटेजी को जो है वो फॉलो करते रहें। अगर उनको कुछ लगता है कुछ मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है तो देखो सबकी अपनी पोटेंशियल होता है, सबकी अपनी एनर्जी होती है। तो आज जो चीज़ बताने वाला हूँ, अगर पीछे कुछ आपका रह गया तो उसको आप लोग फॉलो कर सकते हो। तो न्यू स्टूडेंट क्या कर सकते हैं, न्यू स्टूडेंट के बारे में बात करते हैं। देखो जो आज इससे स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट फ्रॉम टुडे। देखो you are not fresher, remember your power, you are work from last 3 to 4 years. आपको इसका क्या मतलब है? देखो आप यार सब ने, आपने 3 साल या तो आपने डिप्लोमा किया होगा, ठीक है, या आपने 4 साल की क्या होगी डिग्री की होगी। तो ऐसा तो है नहीं कि आप civil engineering में बिल्कुल फ्रेशर हो, बिल्कुल न्यू हो। आप याद करो अपनी पावर को, जब आपने क्या है डिप्लोमा किया था, जब आपने डिग्री किया था, तो आपने उस समय बहुत मेहनत की थी, आप लगातार लगे रहते थे, चीज़ों को पढ़ते थे, तो वो सब चीज़ें आपने पढ़ी हैं ना। ऐसा तो है नहीं कि आपके लिए चीज़ें एकदम बिल्कुल नई होने वाली हैं। हाँ, नॉन टेक थोड़ा सा नया हो सकता है, बट ऐसा नहीं कि टेक्निकल चीज़ें आपके लिए नहीं होने वाली। तो इस चीज़ का हमको एडवांटेज लेना, अपने माइंड को इंस्ट्रक्शन देना है कि हाँ ये चीज़ें मैंने पढ़ रखी हैं, मेरे को बस रिवाइज करना है, मेरे को बस रिकॉल करना है, मेरे को एग्जाम के अकॉर्डिंग इनको मॉडिफाई करना है। बस ये चीज़ अपने आपके माइंड को, अपने माइंड को इंस्ट्रक्शन देना, क्योंकि माइंड ना यार बहुत बेवकूफ़ होता है। अगर आप इसको बेवकूफ़ बना के रखोगे तो काम चलता रहेगा, और अगर आपने इसको जैसे इंस्ट्रक्शन दोगे ना वैसे काम करेगा। अगर आपने बोल दिया चीज़ें हार्ड हैं तो हार्ड होती चली जाएंगी, आपने बोला चीज़ें सिंपल हैं तो सिंपल होती चली जाएंगी। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे ये आप अगर आज से स्टार्ट करो तो आपको लोड लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एक बार आप exam pattern देखो जो नया वाला है, exam pattern में क्या चेंजेस हुए हैं एक बार वो देखो आप, ठीक है। मैं पूरा exam pattern नहीं समझाने वाला आपको, टू the point हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे देखो exam pattern की बात करें सीबीटी 1 की, तो आप लोगों को मालूम है जीके जीएस पहले भी था, अभी भी है, रीजनिंग भी है और टेक्निकल भी है आपका। जीके जीएस में आप लोग के 50 मार्क्स हैं, ठीक है, आप लोग के, अ, रीजनिंग में 50 मार्क्स हैं, और यहाँ पे टेक्निकल में हम लोग बात करें तो 100 मार्क्स आप लोग के सीबीटी 1 में है, और ये 300 मार्क्स जो है आप लोग के वो पेपर 2 में है। ये पेपर 2 में, सीबीटी 2 में। तो मैंने यहाँ पे इसलिए लिख दिया क्योंकि टेक्निकल अब आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है पहले के कंपैरिजन में, क्योंकि पहले ये डिस्क्रिप्टिव होता था, अब ये एमसीक्यू है आप लोग का। यहाँ पे 2 घंटे आप लोग को मिलेंगे, ये पेपर 2 का है, ध्यान रखना। यहाँ पे नहीं है, पेपर 1 में सिर्फ 100 क्वेश्चन है आप लोग के सिविल के, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। इसके बाद हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिए सर हमारे पास आपके माइंड में ये चीज़ हमेशा रहनी चाहिए कि 200 क्वेश्चन आने वाले हैं और 120 मिनट है, तो क्वेश्चन का लेवल क्या रहेगा। क्वेश्चन बहुत बड़ा नहीं होने वाला है, क्वेश्चन बहुत छोटे-छोटे होने वाले हैं, क्योंकि 120 मिनट में हमको 200 क्वेश्चन करने हैं। पहले क्या होता था, पहले क्या होता था कि अगर मान लो किसी को नॉलेज कम है और वो प्री में 200 भी अटेम्प्ट कर आया तो बड़े इजीली जो है वो 120, 130, 110 जो है 115 वो स्कोर कर लेता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब पढ़ने वालों की मौज आने वाली है। वो कैसे, क्योंकि निगेटिव मार्किंग आप लोग की वन बाई थर्ड की हो गई, तो वन बाई थर्ड की हो गई तो पहले जो लोगों के तुक्के चल जाते थे ना प्री में, अब वो नहीं चलेंगे। अगर आप एक अ, अपने प्रति ईमानदार हो, अगर आपको मेहनत करना अच्छा लगता है और आपको लगता है कि आप निकाल सकते हो, तो ये आपके लिए बहुत हेल्प करने वाला है कि वन बाई थर्ड की जो निगेटिव मार्किंग है ये अब पहले से अच्छा हो गया है। जो पहले तुक्के वाले थे वो अब बाहर हो जाएंगे, अब उनका नहीं चलने वाला, क्योंकि वन बाई थर्ड का निगेटिव मार्किंग काफ़ी होता है। ठीक है, तो वो आप लोगों को मैंने थोड़ा पेपर पैटर्न बताया। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले बात करते हैं सर जनरल अवेयरनेस की। किसकी बात करते हैं? जनरल अवेयरनेस की। तो देखो जनरल अवेयरनेस का रोल तो अब उतना नहीं रह गया जितना पहले रोल था, उतना रोल नहीं रह गया, लेकिन मार्क्स तो इसके अभी भी ऐड होंगे ना, मार्क्स तो अभी भी इसके ऐड होने वाले हैं। सर रोल क्यों नहीं रह गया? रोल इसलिए नहीं रह गया, देखो आपका क्या था, 200 में से पहले जो कट ऑफ जाती थी वो जाती थी 130, 125, ठीक है, 115, ये कट ऑफ आप लोग को देखने को मिलती थी, 120 ये कट ऑफ देखने को मिलती थी। अब इसमें क्या है कि वन बाई थर्ड की निगेटिव मार्किंग हो गई तो डेफिनेटली कट ऑफ तो नीचे आने वाली है, कट ऑफ डेफिनेटली नीचे आने वाली है। तो कट ऑफ नीचे आने वाली है तो 100 के अप्रोक्स अगर कट ऑफ रहने वाली है, एक आइडिया छोटा ले लेते हैं, 100 के अप्रोक्स कट ऑफ रहने वाली है तो भाई इसमें से 50 तो रीजनिंग के ही हो गए, और 50 अगर रीजनिंग के हो गए तो 48 तो लोग इजीली स्कोर कर लेते हैं। अभी जो 90 डेज से हमको फॉलो कर रहे हैं 48 तो स्कोर उनका अब आ रहा है, तो ये तो 48 मार्क्स तो यही हो गए। बाकी आप लोग टेक्निकल में नहीं कर सकते हो, जो रिमेनिंग आप लोग के बचे हैं 52 वो टेक्निकल में नहीं कर सकते हो। ये आपको 5 सब्जेक्ट जो है 52 मार्क्स दिला देंगे टेक्निकल में इजीली। अब वो कौन से 5 सब्जेक्ट हैं उनके बारे में भी बात करने वाला हूँ। तो इसलिए अब इसका रोल इतना नहीं रह गया, बट हाँ सिलेक्शन में तो मार्क्स ऐड होने वाले ना, मेंस में तो ऐड होंगे, तो हमको इसको भी जो है वो अपना कवर करना है। इसके लिए करना क्या है सर, इसके लिए आपको करना है कोई भी कोचिंग के नोट्स ले लो, कोई भी कोचिंग के नोट्स ले लो। हमने भी अपने एप्लीकेशन पे VIP civil guru पे आप लोग को बाई लैंग्वेज नोट्स प्रोवाइड करा रखे हैं, हिंदी में भी प्रोवाइड करा रखे हैं और इंग्लिश में भी। आपको वो नोट्स लेने हैं और नोट्स को पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको जो वन लाइनर बुक है, एक ब्लैक बुक, इस बुक से आप लोगों को क्या करना है, अपने क्वेश्चन या अपनी प्रैक्टिस करनी है। वन लाइनर बुक आती है आप लोग के लिए, ब्लैक बुक जो जी के जी एस की आती है, और बाई लैंग्वेज होती है, हिंदी और इंग्लिश में भी होती है। इसकी खास बात क्या, इसमें आप लोग को जितने भी एसएससी के लेटेस्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे, और टॉप 500 मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो पाँच सौ क्वेश्चन इन्होंने वो दे रखे हैं जो एसएससी में बहुत ज़्यादा रिपीट हुए, वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे। और दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल है, बाई लैंग्वेज है। लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप इसको बाई कर सकते हो। बहुत ही कम प्राइस में आप लोग को ये मिल जाएगी, ठीक है। तो एक तो हो गया ये कि आप इसको फॉलो करो, कोई भी कोचिंग के नोट्स उठाओ, ब्लैक बुक से रिवीजन करो, बार बार जो है इनको पढ़ते रहो, ठीक है। कौन कौन से टॉपिक पढ़ने, कौन से स्किप करने, तो वो जो हमारा डेली गाइडेंस प्रोग्राम चल रहा है या फिर आप कह सकते हो वीआईपी लाइब्रेरी हमारी चल रही है, वहाँ से आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पे देखो हमारे पास ये मैंने आप लोगों के लिए वेटेज बाई जो है वो ऐड किया हुआ है। जैसे कि सबसे ज़्यादा वेटेज रहता है करंट अफेयर का, फिर रहता है साइंस का, फिर पॉलिटी का, फिर हिस्ट्री का, फिर ज्योग्राफी का, फिर इकोनॉमिक्स का। तो यहाँ पे करंट अफेयर की गौरव सर ने, गौरव सर ने उत्कर्ष वाले, उन्होंने क्लास ली थी टिल जून, जून तक की क्लास उन्होंने ली है। तो जून, जनवरी से लेकर के जून तक की करंट अफेयर के लिए आप उस वीडियो को देख लो, ठीक है। मैं इसको एप्लीकेशन पे भी प्रोवाइड करा दूंगा, अपने एप्लीकेशन पे चिंता मत करो। तो ये आप लोग वहाँ से देख लेना। बाकी अगस्त और सितंबर दो महीने इनकी क्लास होती है, वन वन आवर की, वन आवर की क्लास होती है, डेली लाइव क्लास होती है उत्कर्ष चैनल पर। वहाँ पे आप उसको करंट अफेयर की क्लास कर लो, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, इजीली आपके ट्वेंटी मार्क्स आ जाएंगे जितना वो कराते हैं। फिफ्टी में से सिर्फ एक इस क्लास को करने से, सिर्फ एक इस क्लास को करने से, इतनी पावरफुल क्लास है ये। तो ये आपको जो है वो बहुत हेल्प करने वाली है। इसके साथ ही हम लोग बात करें सर साइंस की, तो साइंस में आप लोगों का सबसे ज़्यादा वेटेज रहता है बायो का, इसलिए थ्री स्टार लगे हुए हैं, फिर फिजिक्स का, फिर केमिस्ट्री का। इसकी मैंने आपको अपने एप्लीकेशन में मैराथन क्लास दी हुई है, आप उसको देख सकते हो, या फिर जैसा मैंने बोला कि कोचिंग के नोट्स आपको इन सबके कोचिंग के नोट्स अपने कलेक्ट कर लेने और ब्लैक बुक से पढ़ लेना है। पॉलिटी ब्लैक बुक से, हिस्ट्री ब्लैक बुक से, ज्योग्राफी ब्लैक बुक से, और इकोनॉमिक्स का क्या है, जो करंट अफेयर बेस्ड डेटा है ना वो आप लोगों को कर लेने। और कुछ टॉपिक्स होते हैं इंपॉर्टेंट, जैसे फाइव ईयर्स प्लान्स हैं, तो एक दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आप लोग के, प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर्स वगैरह होते हैं इकोनॉमिक्स के, तो वहाँ से आप उनका बेसिक्स देख लेना, वहाँ से एक क्वेश्चन आपका बनता है। करंट से डेटा से बन जाएगा, जो एक दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है इकोनॉमिक्स के वो देख लेना। इतना आप लोग का काफ़ी, अगर इतना आप लोग कर ले तो फिफ्टी में से थर्टी मार्क्स आप लोग के आ जाएंगे ईजिली, थर्टी प्लस। और हमको करना क्या है, और इतना आप कर सकते हो किसी भी कोचिंग के नोट्स से, बहुत बड़े नोट्स नहीं होते हैं, ठीक है, नोट्स लिमिटेड होते हैं। जब दिक्कत तब आती है जब आप बुक से पढ़ने बैठते हो, बस आपको ब्लैक बुक से तो आपको रिवीजन करना, आपने उस टॉपिक का आइडिया लिया, टॉपिक का एक ओवरव्यू क्रिएट हो जाएगा, फिर इजीली जो है आप उसको कर सकते हो। तो ये आपको जो है अपना करना है जीके जीएस के लिए, ठीक है। इसके साथ ही हम लोग बात करें अपना रीजनिंग। रीजनिंग का बहुत सिंपल है, लिमिटेड सोर्स रखना है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। रीजनिंग के लिए एक बुक आती है, केपी सिंह की बुक आती है, राइटर हैं ये, एसएससी के लिए इनकी बुक आती है। एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इन्होंने पहले कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं, फिर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो आपको यहाँ से अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं और क्वेश्चन करने हैं उनके चैप्टर वाइज, फिर उसके बाद अपने टेस्ट लगाने हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज हमने अपनी भी लॉन्च कर दी एसएससी की, जिसमें हमारे टोटल सिक्स हंड्रेड टेस्ट हैं ओनली 375 रुपीज़ में, ठीक है। इतने टेस्ट हैं जिसमें SSC JE के जो 2022 के पेपर हुए थे आप लोग के, उनका भी जो है डिटेल सॉल्यूशन आप लोगों को देखने मिल जाएगा। Tech non tech full test series है और इसमें लगभग 15 या 16 हमारे फुल लेंथ टेस्ट भी हैं, तो वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इसके लिए आप एक और काम कर सकते हो, आप जब गूगल पर सर्च करोगे ना तो वहाँ पे कुछ आपको ट्रिक्स देखने को मिलेंगी, SSC JE reasoning by VIP civil guru, ये डाल देना आप। तो यहाँ पे मैंने कुछ एसएससी के लिए कुछ आप लोगों को ट्रिक्स प्रोवाइड कराई हुई हैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में, तो वो आपको एग्जाम निकालने में हेल्प करेंगी। इसका जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो, ये आप लोग सर्च कर लेना एक बार, ये बहुत हेल्प करेगा आपको, ठीक है। ये रीजनिंग की कुछ ट्रिक्स हैं, लिमिटेड सोर्स रखना, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है रीजनिंग में, मैं फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। Play important role in selection after one by third negative marking, ये मैंने <clears throat> आपको सॉरी ये मैंने आपको बता ही दिया कि रीजनिंग कितना इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए हो गया है one by third negative marking के बाद, क्योंकि आपका 50% ऑलमोस्ट जो है वो इसका वेटेज रहने वाला कट ऑफ में, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग का हो जाता है। अब हम बात करते हैं अपना मेन जो कि हमारी सिलेक्शन की जान, टेक्निकल, ठीक है। तो टेक्निकल की हम लोग बात करें, टेक्निकल आपका प्री में भी आना है, मेंस में भी आना। प्री में नो डाउट 100 क्वेश्चन हैं, मेंस में हमारे भी 100 क्वेश्चन है, लेकिन हर एक क्वेश्चन यहाँ पे 3 नंबर का है, तो टोटल ये आपका 300 मार्क्स का हो जाता है, ठीक है, मेंस में। तो टेक्निकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। टेक्निकल के लिए बहुत सिंपल है, आपने मैंने बोला अपनी उस पावर को याद करना जब आप लोगों ने 3 साल 4 साल मेहनत करी थी, ठीक है। तो आपको कोई भी कोचिंग अगर आपने कर रखी है तो वेल एंड गुड पहले से, वरना आपने कोचिंग के नोट्स उठाने हैं। नोट्स उठाने के बाद आपको 50 इंपॉर्टेंट चैप्टर्स करने हैं। 50 इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं सर? मैंने एक वीडियो बना रखी है, civil engineering का कोई भी एग्जाम हो, एवरग्रीन कोई भी AEJEE का, ये 50 वो टॉपिक है आप लोग को अगर कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो ना, अगर ये 50 टॉपिक्स नहीं आते आपको तो आप एग्जाम से बाहर हो, कॉम्पिटिशन से आप बाहर हो, बिल्कुल क्लियर बोल रहा हूँ। ये इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोग के लिए हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या वहाँ से आप लोग इसको देख लेना या सर्च कर लेना top 50 important topics by VIP civil guru, search करोगे तो वीडियो आ जाएगी। अब यहाँ पे हम बोले कि सर क्या 50 टॉपिक्स करने से सिलेक्शन हो जाएगा? मैंने कहा भाई 100% करना किसको है, जब हमारा सिलेक्शन ही 70% पे हो जा रहा है, 70% से कम पे हो जा रहा है, तो फिर हमारे पास हमको लिमिटेड टाइम में ज़्यादा कुछ करने की क्या ज़रूरत है, हमको इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, हमें 100% सिलेबस नहीं करना। कट ऑफ देखो आप, अगर 130 कट ऑफ गई आपकी 200 में से तो परसेंटेज निकाल लो आप कितना बैठ रहा है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, सिक्सटी फाइव परसेंट पर आप लोग का प्री क्वालिफाई हो जा रहा है। तो फिर 100% चीज़ें क्यों करनी, लिमिटेड टाइम है, कम करना, अच्छे से करना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके साथ ही आप लोग को ये करने लेना है टॉपिक्स। इसके बाद आपको सिविल बूस्टर एक बुक आती है, यहाँ से आपको रिवीजन करना अपना सिविल बूस्टर से, ये 50 टॉपिक्स रिवाइज करने हैं जो आपने पढ़े हैं अपने नोट से। SSC JE के PYQ आप लोगों को बनाने, IAS मास्टर की बुक आती है, ये आप लोगों को हर एक यहाँ पे आपको एवरी चैप्टर, जैसे एक चैप्टर आपने करा जो 50 चैप्टर बताए, उन चैप्टर के जो भी क्वेश्चन है वो आप लोगों को यहाँ पे बनाने हैं, ठीक है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद Gupta and Gupta book, Gupta and Gupta book आप लोग को एक बार जरूर लगानी है।
आप लोग सोचोगे सर क्या गुप्ता एंड गुप्ता से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा? तो देखो भाई, एग्जाम में कोई ऐसी बुक अवेलेबल नहीं है जिससे क्वेश्चन आए। अगर सिर्फ ऐसी बुक अवेलेबल होती कि जिससे क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो सब लोग उसी को पढ़ लेते और सिलेक्शन हो जाता। तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो, मार्केट में कोई ऐसी सिंगल बुक अवेलेबल नहीं होती है जिसको आप पढ़ के सिलेक्शन ले लो, पहली चीज़। तो कोई सिंगल बुक नहीं है। आपको बस गुप्ता एंड गुप्ता बुक की खास बात यह कि इसने जो क्वेश्चंस फ्रेम करे ना वो उन टॉपिक से फ्रेम करें जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इसलिए आपका कोई भी एई जेई का एग्जाम है तो ये आप लोग के लिए मस्ट हो जाती है, एक बार आपको ये कंप्लीट करनी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करें तो टेस्ट सीरीज आपको लगानी है। टेस्ट सीरीज आपको कैसे हेल्प करेगी? चैप्टर टेस्ट लगाने हैं, सब्जेक्ट टेस्ट लगाने हैं, फिर फुल लेंथ टेस्ट लगाने हैं। जब चैप्टर टेस्ट लगाओगे, जब आपने टॉप 50 चैप्टर्स पढ़े होंगे ना तो उनमें कुछ मिस हो गया होगा आपसे, तो जब आप टेस्ट लगाओगे तो यहाँ से कुछ आपको नया मिलेगा, वो अपने नोट्स में ऐड कर लेना। वैसे सब्जेक्ट टेस्ट जब आप लगाओगे तो यहाँ पे भी आपको बहुत कुछ नया देखने को मिलेगा टेस्ट के बाद, तो वो भी आप लोग जो है अपना नोट्स में ऐड कर लेना। और जब फुल लेंथ टेस्ट की बात आएगी तो फुल लेंथ टेस्ट भी आप देना, और यहाँ पे भी जब आपको कुछ नया मिलता जाए हर एक टेस्ट में तो वो अपने नोट्स में ऐड करते जाना। तो फिर देखना एक फाइनली प्रिसाइज नोट्स तैयार हो जाएंगे और उनको फाइनली आपको रिवाइज करना है, ठीक है। और रिवाइज कैसे करना है तो उसके लिए भी मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ रिवीजन आप लोगों को किस तरीके से करना है टेक्निकल का। आफ्टर कंप्लीशन टॉप 5 सब्जेक्ट्स, आपको पहले 5 सब्जेक्ट्स अपने कंप्लीट कर लेने हैं, वो 50 टॉपिक्स हैं, उन 50 टॉपिक्स के 5 सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो आपको कंप्लीट करने हैं। कौन कौन से? एक तो सर सोम है, एक एफ एम है, ओपन चैनल फ्लो, एक सर्वेइंग है, एक बी एम सी, एक सोइल है। ये SSC JE के 5 इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं जहां से आप लोगों को 55 टू 60% आप लोगों को मार्क्स यहां से देखने को मिलेंगे। अगर 100 क्वेश्चंस हैं आपके तो लगभग लगभग 55 क्वेश्चंस आप लोगों को इन 5 सब्जेक्ट से देखने को मिलेंगे। तो आप खुद सोचो कि कितना इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाते हैं। तो इन 5 सब्जेक्ट को आपको अच्छे से रिवाइज करना है। रिवाइज करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, आप जब कोई भी टेस्ट देते हो तो उस टेस्ट को ओपन करना, उस टेस्ट को ओपन करना, ओपन करने के बाद आप उसको अटेम्प्ट मत करना, सीधे सबमिट कर देना। जब उस टेस्ट को आप सबमिट कर दोगे तो सबमिट करने के बाद आप उसको एनालिसिस करना। जब उसका आप एनालिसिस करोगे तो आपके पास एक क्वेश्चन होगा, ठीक है, रिवीजन करने का तरीका बता रहा हूँ। एक क्वेश्चन होगा तो एक क्वेश्चन सपोज आपका सोइल का आ गया, एक क्वेश्चन सपोज आपका हाईवे का आ गया, एक क्वेश्चन सपोज आपका आरसीसी का आ गया, एक क्वेश्चन आपका सपोज सोम का आ गया। ये इस तरीके से, यानी कि एक सेट के अंदर जो टेस्ट आपने ओपन करा था, जो आपने फाइनली सबमिट कर दिया था, उसके अंदर सोइल के मान लो कि सोइल के आपके 8 क्वेश्चन आ गए, हाईवे के मान लो 5 क्वेश्चन आ गए, आरसीसी के मान लो 10 क्वेश्चन आ गए, सोम के मान लो 8 क्वेश्चन आ गए। तो ये जो 8 क्वेश्चन है क्या एक टॉपिक से होंगे? क्या ये 5 क्वेश्चन एक टॉपिक से होंगे? नहीं। जब आपने उस टेस्ट को ओपन करके सबमिट कर दिया था तो यहाँ से आप लोग के रिवीजन के लिए 8 टॉपिक का एक साथ रिवीजन हो जाएगा, हाईवे के 5 टॉपिक का एक साथ रिवीजन, आरसीसी के 10 टॉपिक का एक साथ रिवीजन।
इतना इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए रिवीजन। तो आपको टेस्ट ओपन करना, फाइनल उसको सबमिट कर देना, अटेम्प्ट करने मत बैठना। जब अटेम्प्ट करने की बात आएगी तो मैं आपको गाइड कर दूंगा कि किस तरीके से आपको टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। अभी आपको रिवीजन के लिए इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करना है। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा, पांच सब्जेक्ट तो वो होंगे आपके जो आपके पढ़े हुए होंगे, पांच सब्जेक्ट तो वो होंगे जो पढ़े होंगे, लेकिन छः नए सब्जेक्ट के क्वेश्चन भी तो मिलेंगे ना जो आपने नहीं पढ़े। छह नए सब्जेक्ट के क्वेश्चन भी तो मिलेंगे ना, जो 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनमें छह सब्जेक्ट ये भी इंक्लूड है, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये आपके लिए नए नहीं है, ये जो छह सब्जेक्ट हैं आपके लिए नए नहीं है, तो ये आप लोग के वैसे रिवाइज होते रहेंगे, चीज़ें रिकॉल होती रहेंगी। तो एक फाइनल टेस्ट को सबमिट करने का इतना बड़ा फायदा आप लोग को देखने को मिलेगा। इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा और ये आप लोग के 50 टॉपिक्स भी कंप्लीट हो जाएंगे, टॉप 5 सब्जेक्ट्स भी कंप्लीट हो जाएंगे, आप टेस्ट भी लगा लोगे, अपने नोट्स में चीज़ें ऐड भी करते रहोगे। लेकिन आपको 60 दिन के लिए गायब होना पड़ेगा। अगर आप 60 दिन के लिए गायब नहीं हो सकते, धिक्कार है यार आप पे। तो आपके कैसे सपने वो जिनके लिए आप मेहनत कर रहे हो, अगर 60 दिन के लिए गायब नहीं हो सकते, ठीक है। अगर आप इतना सब कुछ कलेक्ट नहीं कर पा रहे हो और आपको दिक्कत आ रही है कि सर ये इतना सब हम कहाँ से कलेक्ट करें, तो इसके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपके लिए। मैं आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन दे देता हूँ, आपको इधर उधर नहीं भटकना। करंट अफेयर हो, बायो हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इन सब की मैराथन क्लासेज जो आप लोग की 4-4 5-5 घंटे की हैं SSC JE के लिए स्पेशली, ठीक है। ये जो क्लासेज है आप लोग की, पॉलिटी की जो क्लासेज हैं, ये सब रीजनिंग्स के जो आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, रीजनिंग की जो ट्रिक्स हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं या फिर टेस्ट हैं, वो सब टेक्निकल की अगर हम लोग बात करें तो सब आप लोग को हमारे एप्लीकेशन पे देखने को मिल जाएगा VIP civil guru पे। अगर किसी को सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल करना है, किसी को लगता है सर मेरे को सिर्फ ये टॉप जो 50 टॉपिक्स बताए आपने मेरे को एक कम टाइम में करने, तो हमारा एक कोर्स है one liner plus concept course. One liner plus concept course 1 year की वैलिडिटी के साथ है, आपको ये सारे टॉपिक्स जो है वो कंप्लीट करके देता है, टॉप 50 टॉपिक्स, ठीक है। और अगर किसी को लगता है कि सर मेरे को कंप्लीट तैयारी करनी, मेरे को सर नॉन टेक भी चाहिए, मेरे को सर रीजनिंग भी चाहिए, मेरे को सर टेक्निकल भी चाहिए, तो हमारा बैच चल रहा है लक्ष्य 2.0 बैच। आप देख सकते हो SSC JE 2022 के लिए जो हमारा बैच आया था वो लक्ष्य बैच आया था और आप लोग को मालूम है काफ़ी सिलेक्शंस हमने दिए थे, ठीक है। तो इस बार हमारा लक्ष्य 2.0 बैच आया, आपको इसमें कंप्लीट जितना भी आप लोग को चाहिए, जो भी कंटेंट आप लोग को चाहिए, जैसे कि मैं बता देता हूँ, यहाँ पे देखो आपको रीजनिंग चाहिए, रीजनिंग मिलेगी, जी के जी एस मिलेगा, चैप्टर वाइज इंजीनियरिंग कंप्लीट मिलेगी, live recorded classes, mixed question practice, सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। इसके लिए आप हमारा VIP civil guru का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। कॉन्टैक्ट नंबर ये है, अगर कोई प्रॉब्लम आए तो eight zero double seven two eight three five three eight पर आप कॉन्टैक्ट कर लेना, बाई व्हाट्सअप बाई कॉल आप लोग की पूरी हेल्प की जाएगी। सबसे बड़ी चीज़ पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग क्या कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ ही अगर मैं बोलूँ आप लोगों से, जैसा कि मैंने बोला आप लोग को one liner plus concept course है हमारा, ऑल इंडिया कोई भी आपका जेई एग्जाम हो, कोई भी एई एग्जाम हो स्टेट का, उसके लिए आप लोग के पास है civil engineering का आप लोग के पास बहुत ही पावरफुल कोर्स है गाइस, बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने वाला कोर्स है हमारा सबसे ज़्यादा one liner plus concept course. सभी कॉन्सेप्ट्स मैंने आप लोग को यहाँ पे दिए, अगर आपको सिर्फ टेक्निकल करना है तो ये कोर्स आपके लिए बेस्ट है, ठीक है। इसके साथ ही हम लोग बात करें गुप्ता एंड गुप्ता बुक का सॉल्यूशन, अगर आप खुद से करने लगोगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हार्ड होते हैं, जिनमें हम लोग अटक जाते हैं, तो आपको कंप्लीट मैंने सॉल्यूशन तैयार कर दिया है यहाँ पे, वीडियो और पीडीएफ सॉल्यूशन है पूरा, हर एक क्वेश्चंस का, हर एक सब्जेक्ट्स का आपको detail video explanation, questions, PDF सब आपको देखने को मिल जाएगी। गुप्ता एंड गुप्ता बुक का ये सॉल्यूशन है, स्टेट ए जेई के नाम से आपको देखने को मिलेगा, state A J Gupta and Gupta book solution. तो एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो vip civil guru का, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैं नहीं कह रहा कि आप इसी को फॉलो करो या इसी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, सिर्फ मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, गायब तो आपको होना पड़ेगा, ठीक है। तो 60 दिन आपको मेहनत करनी है। ये तो मैंने आपको बताया कि अगर आप नहीं अरेंजमेंट कर पाते इतने सब कंटेंट का, ब्लैक बुक वगैरह, तो सब आपको एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगी।